राम राम आप सभी को, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने अनवांटेड हेयर से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और चाहते हैं कोई ऐसी रेमेडी जो बिना पेन के आपके फेस के सारे के सारे हेयर को जड़ से निकाल दे, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। हंड्रेड परसेंट ये रेमेडी वर्क करेगी। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस बताऊंगी, आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, एक ही स्टेप मिस मत कीजिए, नहीं तो आपको रेमेडी का पता नहीं चलेगा कि मैंने इस रेमेडी को कैसे तैयार किया है। रात को सोने से पहले इस रेमेडी को अप्लाई कीजिए, आपके अनचाहे बाल जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। तो चलो आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले जो मेन चीज़ चाहिए वो है प्याज। मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे और कोई भी प्याज ले लीजिए, सफ़ेद प्याज ले लीजिए या लाल प्याज ले लीजिए, ये कोई ऑप्शनल नहीं है कि हमें सफ़ेद चाहिए या लाल चाहिए। आपको जो प्याज मिलता है आप वो प्याज का यूज़ कर सकते हैं। और सबसे पहले इसका ऊपर वाला छिलका उतार लेंगे। उतारने के बाद प्याज को बीच में से कट करके इसकी लेयर्स को अलग कर लेंगे। सिंगल सिंगल लेयर को निकालना है। हमें ये वाला प्याज नहीं चाहिए, हमें जो प्याज की परत के बीच में एक झिल्ली सी होती है हमें वो चीज़ चाहिए। मेन चीज़ हमें यही चाहिए, पूरा प्याज हमें नहीं चाहिए। ये प्याज के परत के साथ जो पतली सी झिल्ली चिपकी होती है, ये देखिए आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा, हमें बस यही चाहिए। आप इसको नेल की सहायता से हल्का सा खींचोगे, ये पूरा का पूरा बाहर निकल कर आ जाएगा। यही वर्क करेगी आपके अनचाहे बालों को ख़त्म करने के लिए। तो हमें ऐसी ही झिल्ली चाहिए। मैं तभी बोल रही थी कि मीडियम साइज़ के दो प्याज ले लीजिए, क्योंकि ये बहुत कम मात्रा में होती है। तो दो प्याज अगर लोगे तो फिर हमें थोड़ी सी क्वांटिटी में झिल्ली ये मिल जाएगी। तो मैंने इसीलिए आपको पहले ही बता दिया था कि दो मीडियम साइज़ के प्याज हमने यूज़ करने हैं। इस तरह से मैं सभी प्याज में से ये झिल्ली को निकाल लूँगी। तो दोस्तों, ये थोड़ा सा मेहनत का काम है। अगर आप अपने अनचाहे बालों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इतनी मेहनत तो हम कर ही सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने सभी प्याज की जो लेयर्स में से ये झिल्ली को निकाल लिया है। देखिए, दो प्याज मैंने काटे थे मीडियम साइज़ के और इतनी ही क्वांटिटी में ये झिल्ली निकली है। तभी मैंने आपको बोला था कि दो मीडियम साइज़ के आप प्याज का यूज़ कीजिएगा। तो झिल्ली हमने निकाल लिया है और दूसरी जो चीज़ हमें चाहिए वो है कड़ी पत्ता। तो दोस्तों, ये वाले प्याज को भी हमने वेस्ट नहीं जाने देना, आप इसको सब्जी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इसको बिल्कुल भी ख़राब नहीं किया है। हमने सिर्फ इसकी पतली सी झिल्ली निकाली थी, वो हमने निकाल ली है। बाकी प्याज को आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, दूसरी चीज़ मैंने ले ली है कड़ी पत्ता। आप इसकी जगह तुलसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों सेम वर्क करेगी। मैंने यहाँ कड़ी पत्ता यूज़ किया है और अच्छी खासी क्वांटिटी में हमें कड़ी लीव्स लेनी है, क्योंकि अगर आप अपने अपर लिप एरिया के लिए ये रेमेडी तैयार करोगे तो इतना काफ़ी है मटेरियल। अगर आपको अपने पूरे फेस के लिए ये रेमेडी बनानी है तो आप क्वांटिटी को थोड़ा प्लस कर लीजिए, वो आपको अपने हिसाब से देखना है। मैं अभी अपर लिप पे ट्राई करके बताऊंगी, उसी के हिसाब से मैंने ये रेमेडी आपको बनाकर बता रही हूँ।
तो दोस्तों दोनों चीज़ों को हम पीस लेंगे। मैं गिलास में इसको पीस रही हूँ, आप किसी सिलबट्टे में इसको पीस सकते हैं। मिक्सर जार में ये नहीं पीसेगा क्योंकि हम बहुत कम क्वांटिटी में इसको बना रहे हैं तो वो उसमें नहीं ग्राइंड होगा। और इसको पीसने के लिए ना ही पानी का यूज़ करना है और ना ही दूध का यूज़ करना है। आपसे अगर ये नहीं पीसा जा रहा तो आप इसमें थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं, नमक से ये अच्छे से पिस जाएगा। और बाद में तो हमने नमक इस्तेमाल करना ही है और हमें नमक चाहिए, जो वाइट नमक हम खाने में यूज़ करते हैं वही नमक का इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों इसको मैंने अच्छे से पीस लिया है। अभी हम इसको अलग से एक बर्तन में निकाल लेंगे, इसको ऐसे यूज़ नहीं करना। पर उससे पहले आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप मेरी इस वीडियो को कहाँ से वॉच कर रहे हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। तो अभी हम इसको अलग से एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। सफ़ेद नमक का इस्तेमाल करूँगी, चुटकी भर नमक हम इसमें यूज़ करेंगे। आपने सुना ही होगा कि नमक हमारे जो फेस के हेयर है उसकी जड़ को कमज़ोर कर देता है, इसीलिए हमने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा ही अमाउंट में हमें नमक लेना है। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। देखो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। सबसे पहले हम अपने फेस को क्लीन कर लेंगे, कोई भी मेकअप हमारे फेस पे नहीं होना चाहिए। मैं कच्चे दूध की हेल्प से अपने फेस को क्लीन करूंगी। आप चाहे तो सिंपल पानी के साथ भी अपने फेस को क्लीन कर लीजिए, नहीं तो क्लींजिंग मिल्क अगर आपके पास है तो आप उसके साथ भी अपना फेस को वाइप कर सकते हैं। पर इस मिक्सचर को अप्लाई करने से पहले आपका फेस क्लीन होना बहुत ज़रूरी है। तो अच्छे से अपना फेस क्लीन कीजिए, सारा का सारा मेकअप रिमूव कर दीजिए, फिर ही ये रेमेडी आपके ऊपर हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी। तो मैंने अच्छे से अपना फेस क्लीन कर लिया है। अभी हमने जो मिक्सचर बना के रखा हुआ है उसको कैसे अप्लाई करना है वो देखिए। आपने इसको अपने हाथ पे लेना है और डैब डैब करके इसने अपर लिप एरिया पे चिपकाना है। आपको नेक को सीधा नहीं रखना, थोड़ा सा हेड को ऊपर उठा के रखना है ताकि ये हमारे लिप्स के ऊपर टिक जाए, क्योंकि ये टिकेगा नहीं। अगर आप हेड डाउन करोगे तो वो चीज़ चिपकेगी नहीं आपके फेस पर, वो निक-, निकल जाएगी, गिर जाएगी नीचे। तो इसलिए अपना फेस थोड़ा सा ऊपर करके फिर आप इस मिक्सचर को अपने फेस पे लगाइए। तो मैं यहाँ अपर एरिया पे लगा रही हूँ। अगर आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है तो आप लेट कर अपने फेस के ऊपर पूरे पैक को लगा सकते हैं। तो दोस्तों शर्त एक ही है कि ये रेमेडी को आपको लगातार तीन महीने तक अपने फेस पे लगाना है, तभी ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी, तभी आपके जो अनवांटेड हेयर है वो स्लोली स्लोली पूरे फेस पे ख़त्म हो जाएगी। आपको पता है ये नेचुरल रेमेडी है, होम रेमेडी है, ये काम तो करती है पर स्लोली स्लोली आपके फेस के ऊपर वर्क करेगी। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आपको इस रेमेडी को लगातार तीन महीने तक आपको ये अप्लाई करना अपने फेस पर, तभी जाकर आपके जो फेस के अनवांटेड हेयर है वो रिमूव हो पाएंगे, उनके जो रूट्स हैं, जो जड़ है वो ख़त्म हो जाएगी टोटली आपके फेस पर। तो आपको इसलिए इस रेमेडी को तीन महीने तक लगातार लगाना है। मैंने इस पैक को सिर्फ अपने अपर एरिया पे ही अप्लाई किया है। अगर आपके फेस पे भी बाल है तो आप इस पैक को अपने फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी रेमेडी है, हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी। तो मेरे फेस पे एक्स्ट्रा बाल नहीं है, सिर्फ अपर एरिया पे ही है। मैंने वहाँ पर इस रेमेडी को अप्लाई कर लिया। अभी हम बीस मिनट के लिए इस रेमेडी को अपने फेस पर रहने देंगे, फिर इसको कैसे रिमूव करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो दोस्तों बीस मिनट हो चुके हैं। अभी हम अपनी फिंगर्स की सहायता से हल्का हल्का सर्कल मोशन में घुमाएंगे कि जो छोटे छोटे हेयर है, जो बहुत बारीक वाले हेयर है, वो तो अभी ही निकल जाएंगे। पाँच मिनट तक हम ऐसे ही मसाज करेंगे अपने इस एरिया की और फिर इस किसी गीले कपड़े की सहायता से इसको वाइप कर लेंगे। दोस्तों ये रेमेडी होम रेमेडी है, नेचुरल रेमेडी है, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पर ये एकदम से वर्क नहीं करेगी। आपको सेम काम रोज़ रात को सोने से पहले करना है, तभी आपको ये हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगी। एक बार अप्लाई करने से आपको रिजल्ट मिलेंगे पर बहुत कम मिलेंगे। पर अगर अनवांटेड हेयर को आप जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो आप इस रेमेडी को तीन महीने तक लगातार यूज़ कीजिए। फिर हम इस किसी गीले कपड़े की सहायता से वाइप कर लेंगे और जो छोटे-छोटे हेयर थे हमारे फेस के ऊपर वो टोटली इस समय ख़त्म हो चुके हैं, निकल चुके हैं। बिना पेन के हमने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर लिया है। आप भी इस रेमेडी को अपने घर पे ट्राई कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट इसके रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो यूज़फुल लगती है तो इसको अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए आप मेरी इस वीडियो को कहाँ से वॉच कर रहे हैं। अभी मैं आपसे लेती हूँ इजाज़त, फिर मिलूंगी एक और नई धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक आप रखिए अपना ध्यान। Thanks for watching.